क्यों तोड़ा वे गुटली को खुरक्ती मिटाली अक्खा पबली को मलूँ है कौन आने वाला है तेरे को नहीं मलूँ तमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चेनल EKB मीडिया में एक बार फिर से आज के इस वीडियो में बात करेंगे सलमान खान के फिल्म अंतिम के आड़ दिनों के कलेक्सन के बारे में सुपरिश्टार अक्षे कुमार के फिल्म सूर्य वनसी के चार हपतों के टोटल कलेक्सन के बारे में साथ इसाथ बात करने वाले है इस अपते रिलिजुई फिल्म तडप के First Day Worldwide Box Office Collection के बारे में तो शलिए सुरुवात करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो दोस्तो सबसे पहले अगर बात करें सलमान खान की फिल्म अंतिम दा फाइनल टूथ के बारे में तो इस फिल्म को बॉक्स ओफिस पर आज आर दिन हो चुके हैं जिया दोस्तो फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर पहला हपता निकाल दिया है और आज से फिल्म दूसरे हपते में इंट्री ले चुकी है बात करें दोस्तो अंतिम फिल्म के बारे में तो इस फिल्म को डाइरेक्ट किया है महिस मांजरे करने और इस फिल्म में सलमान खान के साथ हमें देखने को मिल रहे है आयूस सर्मा फिल्म का बजट था लगबग 40 करोड रुपे और इस फिल्म को दुनिया भर में 3.500 स्क्रीन पे रिलिज किया था बताना चाहूंगो दोस्तों अंतिम फिल्म ने अपने पहले दिन 5 करोड तीन लाख रुपे कमाये थी वही फिल्म ने अपने पहले हपते में यानि कि सुरुवाती साथ दिनों में ओल इंडिया नेट कलेक्शन किया था 29 करोड पेतिस लाख रुपे बात करें अंतिम फिल्म के आठवे दिन के कलेक्शन के पारे में तो दोस्तों आठवे दिन फिल्म की जो स्क्रीन है वो थोड़ी कम हो चुकी है क्योंकि इस हपते तरड़ फिल्म रिलिज हो गई है लेकिन दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि अंतिम फिल्म को दूसरे हपते में यानि कि आठवे दिन भी बॉक्स आफिस पर ठीक था कोक्की पिंसे मिली है और अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक अंतिम फिल्म अपने आठवे दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है लगभग 2 करोड 15 लाक रुपे इसी के साथ दोस्तों अंतिम फिल्म का सुरुवाती 8 दिनों में ओल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुका है 31 करोड 50 लाक रुपे वही वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हो चुका है 42 करोड रुपे का तो दोस्तों फिल्म ने पहले हपते में तो अच्छी कमई कि आप देखते हैं कि दूसरे हपते के विकेंड में अंतिम फिल्म क्या कमाल करती है अब अगर बात करें सुपरिश्टार अक्षे कुमार के फिल्म सूरी वनसी के बारे में तो दोस्तों सूरी वनसी फिल्म को वोक्स ओफिस पर 4 हपते कम्पलीट हो चुके और फिल्म आज से पाचवे हपते में इंट्री ले चुकी है हलागे दोस्तों आपको बता दे कि आप सूर्यवनसी फिल्म के जो कलेक्षन है पाचवे हपते में वो बिल्कुल कम हो जाएंगे इसके पिछे की वज़े दोस्तों ये है कि बोल्यूट के बहुत सारी फिल्म में रिलिज हो चूकी है और सबसे बड़ी वज़े तो ये है कि आप सूर्यवनसी फिल्म OTT प्लेटफॉर्म नेट्फिक्स पर भी रिलिज हो गई है जिया दोस्तो कल साम को ओ सूर्यवंसी फिल्म को नेटफ्लिक्स बर हिंदी, तमिल, तेलगुं, मलियालम, कन्नडा और इंगलिस टोटल 6 भासाओं में रिलिच कर दिया गया है लेकिन दोस्तो बात करें कि सूर्यवंसी फिल्म ने अभी तक, यानि कि चार हपतों में कितनी कमई की, तो दोस्तो सूर्यवंसी फिल्म ने शुरुवाती चार हपतों में इंडिया नेट कलेक्शन किया है 193 करोड रुपे, वही इंडिया का ग्रोस कलेक्शन 238 करोड रुपे सात्य सात दोस्तो सूर्यवनसी फिल्म का जो ओरसिए कलेक्शन यानि की विदेशी कमई है वो रही थी लगभग 62 करोड रुपे की इसी के साथ दोस्तो सूरियवन सी फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड टोटल ग्रोस कलेक्शन होता है एक महिने के अंदर वो हो चुका है तीन सो करोड रुपे जिया दोस्तो सूरीवन सी फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 300 करोड रुपे का ग्रोस कलेक्शन कर चुकी है तो छलिए दोस्तो आप बात करते हैं इस आपते के रेलिज हुई फिल्म तडप के फर्स्ट डे कलेक्शन के बारे में तो दोस्तो तडप एक रोमेंटिक एक सन ड्रामा फिल्म है जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है मिलनलुथरिया ने मिलनलुथरिया वही डायरेक्टर जिनने बॉलियोड में कच्चे दागे 더 dirty picture जैसी कई सांदर फिल्में बनई है इस फिल्म को प्रोडियूस किया है साजित नाडियाड वाला ने और तरब फिल्म से बोलिओड में डेब्यू कर रहे हैं, हमारे बोलिओड के अन्ना यानि कि सुनिल सेटी के सुपुत्र आहां सेटी साथी साथ इस फिल्म में हमें देखने को मिलेगी तारा सुतारिया दोस्तों फिल्म का जब ट्रेलर आया था तो ट्रेलर ही सूपर डूपर हिट हो चुका था लेकिन बाद में जब इस फिल्म का म्यूजिक रिलिज हुआ तो इस फिल्म के म्यूजिक ने इस फिल्म के बर्ज में चार चान लगा दिये थे जहां दोस्तों फिल्म के दो ट्रेलर रिलिज होए, दोनों ट्रेलर सूपर हिट, फिल्म का म्यूजिक भी सूपर डूपर हिट हो चुका था तो फिल्म रिलिज होने से फिल्म का जो बर्स है वो काफी अच्छा खासा बन चुका था जिसके चलते ही दोस्तों इस फिल्म को एडवांस बुकिंग में बहुत ही अच्छा रिस्पोंस देखने को मिला और कहीं न कहीं पिछले हपते रिलिज हुई सलमान खान के अंतिम और जोन अबरहम की सत्य में हो जैतर टू से बेटर एडवांस बुकिंग तडब फिल्म को मिली है लेकिन दोस्तों बात करें कि फिल्म का बजट कितना है फिल्म को कितने स्क्रीन में रिलिज किया जाएगा तो दोस्तों तडब फिल्म का जो कोष्ट और प्रोडक्शन यानि कि बता दे कि फिल्म का बजट जहां 35 करोड रुपे है लेकिन फिल्म ने रिलीज होने से पहले ही अपना जो बजट है वो पूरी तरह से रिकवर कर लिया था जिया दोस्तों तडब फिल्म के जो डिजिटल राइट है वो भी के है 20 करोड में जिसे खरीदा है एमेजोन प्रा बेच कर टोटल रिकवरी कर ली थी 45 करोड की आप फिल्म का टोटल बजट सिर्फ 35 करोड रुपे और फिल्म ने रिलीज होने से पहले डिजिटल सेटलाइट और म्यूजिक राइट से बेच कर 45 करोड की कमई की यानि कि फिल्म के जो प्रोडियूसर है साजित नाडियाड वो तडब फिल्म को रिलिज करने के पहले ही 10 करोड के प्रोफिट में आ चुके थे लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि तडब फिल्म को दुनिया भर में रिलिज किया गया है 2000 इस से भी जादा स्क्रीन में जिया दोस्तो ये फिल्म वर्ल्ड वाइड दो हजार स्क्रीन से भी जादा में रिलेज हुई है लेकिन दोस्तो आपको बताना चाहूंगा कि फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो कल तक ही लगभग धाई करोड रुपे की हो चुकी थी वर्ल्ड वाइड मार्केट में त है लगभग 15 से 17 परसेंट की जो की काफी बढ़िया है तो दोस्तो जिस तरह की फिल्म को ओक्की पेंसी और जिस तरह का फिल्म का एडवांस बुकिंग हुई थी उससे देखते हुए लग रहा है कि तडब फिल्म अपने पहले दिन ओल इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है लगभग 6 करोड रुपे जी यहां दोस्तो तरह फिल्म अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 6 करोड रुपे की रेंज में कर रही है वही फिल्म का जो फ़र्श्ट अडे वर्ल्ड वाइट ग्रोस कलेक्शन है वो लगभग 8 से 8.5 करोड रुपे हो रहा है लेकिन दोस्तों बात करें कि फिल्म को बॉक्स ओफिस पर हीट का दरजा कितने करोड में मिलेगा तो अगर ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर 50 करोड के कमई कर लेती है तो ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर हीट कहलाएगी वही अगर ये फिल्म 60 या 70 करोड रुपे कमा लेती है तो फिल्म बॉक्स ओफिस पर सूपर हिट हो जाएगी लेकिन अगर ये फिल्म 100 करोड के कमाई कर जाती है तो तड़ब फिल्म मानी जाएगी ब्लोकबश्टर हिट तो अब देखते हैं दोस्तो फिल्म को रिव्यूस तो काफी बढ़िया मिले है उरे इस फिल्म को पब्लिक पसंद भी कर रही है तो अब ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर 50 करोड कमाती है 60 करोड कमाती है या 100 करोड वो तो आने वाले समय में पता चली जाएगा लेकिन दोस्तो आपकी क्या राय है आपको क्या लगता है तड़ फिल्म फाइनल बॉक्स ओफिस कलेक्शन कितना करेगी अपने राय कमेंड बॉक्स में कमेंड करके ज़रूर बताए और तरड़ फिल्म के डेली बॉक्स ओफिस कलेक्शन के रिपोर्ट देखने के लिए आपके अपने इस चेनल एके भी मिडिया को सब्सक्राइब जरूर करें